Ground Zero कार्यक्रम में आप लोगों का स्वागत है। मैं इस समय हूँ Narkatiyaganj अनुमंडलीय अस्पताल में। आप जो देख रहे हैं यह जो जगह है नरकटिया अनुमंडलीय अस्पताल है और नरकटिया अनुमंडलीय अस्पताल में किस तरह से यहाँ पर भले साफ सफाई के नाम पे महीना में लाखों लाख रुपए खर्च होता है, फिर भी स्थिति यहाँ के यथावत ही बनी हुई है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अस्पताल के मुख्य गेट पर ही ये जो है कि जल जमाव हो गया है। जल जमाव होने से यहाँ पे Dengue का प्रकोप बढ़ता जा रहा है। लेकिन यहाँ पे अस्पताल के जो प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी हैं और यहाँ के जो भी कर्मी लोग हैं, किसी का भी यहाँ पे ध्यान नहीं पड़ता है। इसके अलावा यहाँ पे हम दोस्तों को दिखाना चाहेंगे कि जो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी जल जमाव, हल्की बारिश में भी जल जमाव की समस्या यहाँ पर बनी रहती है। इतना ही नहीं, यहाँ पर जो लोग मरीज पुर्जा कटवाने के लिए आते हैं तो बड़ी मशक्कत के साथ में टेढ़ा मेढ़ा रास्ता से वे लोग आते हैं और जाते हैं। आप लोगों को दिखाना चाहेंगे यहाँ पे जो भी लोग हैं और मतलब यहाँ पे जो जल जमाव जो अभी है, यहाँ पर जो साफ साफ इससे जाहिर होता है कि Dengue का इतना Bihar में प्रकोप बढ़ता जा रहा है। फिर भी Narkatiyaganj अनुमंडलीय अस्पताल के जो प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी है कितना तैयारी में है, उसी को लेकर हम लोग बात भी करेंगे। तो पुर्जा कटवाते हैं मरीज लोग और आने जाने का रास्ता यही है। हालांकि बारिश अभी नहीं हुआ है, लेकिन किस तरह से लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं और जल जमाव यहाँ पे बनी हुई है। साफ साफ दिखाना चाहेंगे दर्शकों को कि किस तरह से यहाँ पर जल जमाव हो गया है और Dengue का जो है कि मतलब यहाँ पे अस्पताल प्रशासन कितना तैयारी में है।
बाहर आओ, बाहर गेट पर।
यहाँ पे कुछ महिलाएं लोग भी हैं, इन लोगों से भी हम लोग बात करेंगे। के मरीज लोगों से भी हम लोग बात करते हैं कि अच्छा ये जो है कि इलाज कराने के लिए आप आए हैं, कहाँ से आप आए हैं?
हाँ, हम आई अथी पंडाई चौक।
पंडाई चौक से।
हाँ,
ये जो है कि आप आए हुए हैं तो यहाँ पे दिक्कत भी हुआ है कहाँ?
बहुत दिक्कत होला, पानी नइखे, कीचड़ बा, रात में लागता दशा होता, लाठी कम भीड़ लागता।
कम भीड़ लागता, बड़ी बड़ा भीड़।
यहाँ पर भी दूसरे महिलाओं से भी हम लोग बात करते हैं कि ये जो आई हुई है इलाज कराने के लिए आप आए थे, तो यहाँ पे जो पुर्जा कटवाने के लिए आप गई थी तो यहाँ पे दिक्कत भी हुआ?
घामो में तो आदमी बुझाता आदमी मर। हाँ, ना दिक्कत तो ना भले भीड़ ज्यादा बा।
अरे भीड़ है,
पानी पाकी है,
हाँ, पा, पाकी तो दुनिया
देखो पानी है, बाकी है।
ये जो है कि मरीज लोग हैं, ये लोग बता रहे थे कि आने जाने में मतलब कितना दिक्कत होता है। आइए यहाँ पे जो अस्पताल के जो प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी हैं उनसे भी हम लोग बात करते हैं कि क्या Dengue को लेकर यहाँ पे क्या तैयारियां की गई है। तीन के जो है कि स्थानीय लोग हैं, इन लोगों से भी बात करते हैं।
तो वही खातिर नहीं सर।
ये जो है कि लगातार Dengue का प्रकोप बढ़ता जा रहा है, मच्छरों का प्रकोप बढ़ता जा रहा है और वार्ड नंबर तीन हम हम लोग भी कई बार इसको खबर भी हम लोग चला चुके हैं यहाँ से जल जमाव निजात के लिए। क्या कहेंगे कि ये कितना तैयारी है नगर परिषद इसमें?
हम लोग तो तेरह साल से नगर परिषद के गेट पर दौड़ रहे हैं, सारे लोग जा रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं, आ रहे हैं। अधिकारी लोग भी आके देख रहे हैं और सब लोग आ रहे हैं, देख रहे हैं, देख देख के जा रहे हैं। उन लोग को पता नहीं क्या मन में है क्या नहीं है, क्या करेंगे लोग, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तेरह साल चौदह साल हो गया, आज से थोड़ी है। और घर वाला लोग जो है वो लोगों को स्थिति देखिए रहे हैं, बाकी सब आपके सामने दिखाई दे रहा है।
पानी हेलला से हालत देखो।
सामने मस्जिद है, मंदिर है, स्कूल है। यहाँ अभी दस मिनट रुकिएगा तो गिरने में आप देखिएगा कि लोग किस तरह गिर रहा है।
बाइक वाले भी अभी गिरने से भी बचे हैं, लेकिन नगर परिषद की ओर से नगर परिषद की ओर से कुछ फॉगिंग मशीन वगैरह का छिड़काव होता है Dengue मच्छर ताकि न लगे।
तो गिर, गिरने से बच हम हम तो आज ले नहीं देखे हैं, हमको पच्चीस साल यहाँ रहते हो गया।
और ये जो है कि नगर परिषद की ओर से क्या तैयारियां हैं वार्ड नंबर तीन या नगर परिषद पूरे Narkatiyaganj में, ताकि मतलब Dengue मच्छर के प्रकोप से बचा जा सके?
पहले तो आपको हम बता दें क्या कि Narkatiyaganj का ये फिफ्टीन नंबर वार्ड है, वो भी ये नगर परिषद का वार्ड है।
भाई भाभी से नहीं के लिए भाई भाभी से यही तरह कहिया ले गिरल जाई।
और नगर परिषद जो है ये लोग सिर्फ दवा दिखा रहे हैं कि बीस साल बनाम दो साल, बीस साल बनाम दो साल।
ऐसन के ऐसन के तो लोग सब उठा के धरे बैठे बा।
तो ये दो साल का नज़ारा है, देख लीजिए क्या अभी वार्ड नंबर तीन में जो इतना पानी लगा हुआ है और इतना इसके इस पानी गंदे पानी के प्रकोप से Dengue मच्छर का भी प्रभाव पड़ रहा है। देखिए चाचा जी जो है उनको घाव हो गया Dengue मच्छर के चलते, और ये प्रशासन ये नगर परिषद का लापरवाही है कि जो अभी तक कुछ नहीं हुआ है।
एगो आदमियों भेज के नहीं के देखवाओ जे हाँ का पोजीशन बा के तरह बा।
मच्छर का छिड़काव होता है यहाँ पे
ना जी ना, एकदम ना,
नगर परिषद की ओर से कोई छिड़काव उड़काव नहीं,
कोई छिड़काव ना होला। आई बीमारी से कितना दिन से हम मरतानी। आ ऐसा नगर परिषद बा जे ताके तक ले ओकर वर्कर ताके तक ले ना आवेला।
कोई नहीं आता है।
कोई ना। चेयरमैन तो और ही तूफान जोतले बड़ी। आ नगर परिषद में जे भी बा उ आदमी कभी नहीं खेने आ सकल जे हाँ तनी चल के देखनी।
अच्छा, ये जो है कि इस बदबू पानी आता है का
बदबू देखा तनी बीमारी से है इतना ना बदबू बा का कहिए, सारा लोग के सीपी के पानी यही में आवे के ठहर,
नगर परिषद की ओर से कोई व्यवस्था नहीं।
कोई व्यवस्था नहीं है।
और यहाँ पे जो है कि फॉगिंग मशीन आता है नगर परिषद की ओर से?
कुछ कहीं ना,
जल जमाव के निजात के लिए, निकासी के लिए कुछ नाला वाला बना?
कोई सुनवाई ना।
कोई सुनवाई नहीं। आप
एक जने साहेब रहलन, वो बेचारू खड़ा होकर सब कागज पत्र तैयारी कर दिले रहे आ वो आदमी के इल्जाम लगा के यहाँ से बदली करा दे रहे। ईमानदार रहे बेचारा।
जी, आपका नाम?
हमारा नाम श्री पूजन चौधरी है।
की ओर से Narkatiyaganj में Dengue के बढ़ते प्रकोप को लेकर क्या क्या तैयारियां की गई है?
नगर परिषद में Dengue के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए सर्वप्रथम तो फॉगिंग कराई जा रही है। पूर्व में भी एक राउंड फॉगिंग कराई गई थी, फिर जो है फॉगिंग कराई जा रही है। सभी वार्डों में फॉगिंग कराई जा रही है, जितने भी सार्वजनिक स्थल हैं वहाँ फॉगिंग कराई जा रही है। साथ ही साथ जो भी जल जमाव वाले क्षेत्र हैं उनके नालियों में एंटी लार्वा का छिड़काव कल से व्यापक पैमाने पर शुरू होगा। सभी वार्डों में एंटी लार्वा का छिड़काव किया जाएगा। चूना ब्लीचिंग हम लोग पहले भी जो है नगर परिषद की ओर से छिड़काव किया जाता रहा है। पुनः जो है फिर से जो है चूना ब्लीचिंग जहां भी वाटर लॉगिंग वाले एरिया होंगे, जहां हम लोग ये चिन्हित होगा कि वहां Dengue को फैलने की आशंका है, वहां पे चूना ब्लीचिंग हम लोग वाटर लॉग्ड एरिया में छिड़काव करते रहेंगे।
ये जो है वार्ड नंबर तीन में कुछ जल जमाव की भी समस्या है, वहाँ के लोग भी मतलब बता रहे थे, तो उसके लिए क्या जल जमाव से?
जल जमाव के लिए वहाँ पूर्व में भी बरसात के समय बहुत सी नालियों को जो है सफाई की गई थी, बहुत सी कच्ची नालियों को जो है वहाँ चीर के जो है पानी निकाला गया था। अभी भी जो है राविश गिराने की एक बार जो है व्यवस्था चारों तरफ राविश गिराया गया है, पुनः फिर राविश गिराया जाएगा वहाँ जहाँ जहाँ बाकी बचे इलाकों में फिर से जो है राविश वहाँ गिराया जाएगा।